ओम शान्ति स्पार्क आदियो बुक बदली पार्ट फोर टॉपिक सोला हजार तो एवर रेडी हो ऐसे सभी एवर रेडी कम से कम सोला हजार तो एवर रेडी हो नौ लाग छोड़ो उसको भी छोड़ दो सोला हजार तो तयार हो है तयार बजाय ताली ऐसे ही हा नहीं करना हैवर रेडी हो जाओ तो बाब दादा टच करेगा ताली बजाएगा प्रकृति अपना काम शुरू करेगी साइस वन अपना काम शुरू कर देंगे क्या देरी है सब रेडी है सोला हजार तयार है है तयार हो जाएंगे यह जवाब तो छुडाने का है सोला हजार की रिपोर्ट आने चाहिए एवर रेडी संपूर्ण पवित्रता से संपन्न हो गए बाब दादा को ताली बचाने में कोई देरी नहीं है डेट बताओ आप डेट तो सभी से पूछो देखो होना तो है ही लेकिन जो सुनाया एक मैं शब्द का संपूर्ण परिवर्टन तब बाब के साथ चलेंगे नहीं तो पीछे पीछे चलना पड़ेगा बाब दादा इसलिए अभी गेट नहीं खोलते हैं क्योंकि साथ चलना है तौपिक संगठन की शक्ति अभी दवानी 17.03.03 अभी बाब दादा ने प्लैन बनाया है दिल में तो जो सेवा के ब्रह्मा बाबा के साकार समय में सेवा में आदी रतन निकले हैं उन्होंका संगठन पक्का करना है कब करेंगे? जब आप करो यह ड्यूटी आपकी दादी चानकी की है आपकी दिल का संकल्प भी है ना क्योंकि सेवा के रत्नों का संगठन पक्का हो, इसकी बहुत बहुत आवश्यत्ता है, क्योंकि सेवा तो बढ़नी ही है, तो संगठन की शक्ति जो चाहे वहिद कर सकती है संगठन की निशानी का यादगार है पाँच पांडव, पाँच है लेकिन संगठन की निशानी है, संगठन को जमा करने की जिम्बेवारी इनकी दादी जानकी की है, यह दादी तो बैकबोन है लास्ट अन्तिम पेपर, सभी ब्रहमणों का यही छोटा सा है, नश्टो मोगा सिम्रिती स्वरूब टॉपित, ओडर आएगा, आजाओ अव्यक्तवारी 17 अक्टूबर 2003 सोचने वाले नहीं बनना, निभाने वाले, जब मेरा कह दिया, मेरा बाबा, और बाबा ने भी कहा, मेरा बच्चा, पक्का सौधा हो गया ना दादियां ठीक हैं, फॉर्नर्स को देख के खुश हो रही है ना, बहुत खुशी, दादी को तो बहुत उमंग आता है, अगर कुछ हो सके ना, तो दादी सब को यहां ही बिठा दे वे, यह सब हाजिर है, कि सोचेंगे, लंडन के डाइमन्ट हॉल का क्या होगा, नहीं, यह सब एवर रेडी है, अगर बाब दादा ओर्डर करें, आजाओ, कुछ भी सोचो नहीं, सेवा को, सेंटर को, साथियों को, कुछ नहीं सोचो, आजाओ, तो आजाएंगे, हाँ जी, अच्छा है, वे, भी दिन आएगा, ओर्डर आएगा, आजाओ, क्योंकि बाब का प्यार है न, अलग-अलग मेही करके, साथ चलेंगे, जो पक्की होंगे, वे, रहेंगे, टॉपिक, दादियों के समान, सेवा के, आदी रतन भी जिन्मेवार है आदी पुरानी बड़ी पहनों से, सभी अपने को सिन्मेवार समझते हो, तो आप सब के ऊपर बेहत की सिन्मेवारी है, सिर्फ पंजाब, गुचरात, बॉंबे नहीं, बेहत की जैसे दादियां है न, तू बेहत में है न, ऐसे निमित कहां के भी हो, लेकिन सदा बेहत की सिन्मेवारी अपने ऊपर समझो कोई भी समय कहां भी आवश्यता हो, तो एवर रेडी हो, जैसे दादियां है, वैसे आपका ग्रुप है, अभी कोई है, कोई नहीं है, लेकिन ऐसा सेकिंड ग्रुप भी बहुत बुद्धिवान है, सर्विसेबल है, बहुत काउन कर सकते हैं, तो यह सदा समझो कि हम बेहद के हैं, हद के नहीं, तो एवर रेडी हो, कोई समय भी बुलाया, तो आजाएंगी, या कहेंगी, जोन का बहुत बड़ा काम है, तवियद ठीक नहीं है, नहीं, तवियद को बाब दादा आपे ही चनाएगा, कोई भी सिम्मेवार हो, बाब दादा की नजर में है, इसनी ये खास पुलाया है, टॉपिक, लास्ट पेपर में नंबर वन आनेकीन विधी, अव्यत दवानी, 30 नवंबर 2005, समय की समेक्ता को देखते, अपने को देखो, सेकिंड में सर्व बंधनों से मुख्त हो सकते हो, कोई भी ऐसा बंधन रहा हुआ तो नहीं है, क्योंकि नास्ट पेपर में नंबर वन होने का प्रतक्ष प्रमाण है, सेकिंड में जहां जैसे मन बुद्धी को लगाने चाहो, वहां सेकिंड में लग जाए, हलचल में नहीं आए, टॉपिक, उन्हों से ही बाबतादा मिलेंगे, अब प्रतिकन करकी दिखाना, फिर बाबतादा आएगा, अभी टीचर बनेगा, ऐसे नहीं आएगा, तो जो लिखेंगे, एवर रेडी, उन्हों से बाबतादा मिलेंगे, औरों से नहीं, चाहि मदबन में हो, चाहि कहां भी हो, ठीक है, मदबन वाले ठीक है, डबन फॉर्नर्स तो एवर रेडी होंगे न, बाब दादा सबका संपन्न स्वरूप देखेगा, एवर रेडी होंगे, टोपिक, एग नश्टो मोहा, दूसरा एवर रेडी, अव्यत्वानी, 15 दिसंबर 2007 बाब दादा ने पहली भी सुनाया है, कि समय की रफ्तार बहुत तीवर गती से आगे बढ़ रही है, समय की गती को चानने वाले, अपने को चन करो, कि मास्टर सर्वशत्तिवान हमारी गती तीवर है, पुरुशार्थ तो सब कर रहे हैं, लेकिन बाब दादा क्या देखने चाहते हैं, हर बच्चा तीवर पुरुशार्थी अहर सबजेक्ट में पास्वित आनर है, वा सिर्फ पास हैं, तीवर पुरुशार्थी के लक्षन विशेश दो हैं, एक नश्टो मोहा, दूसरा हैवर रड़ी, सबसे पहले नश्टो मोहा, इस देहभान देही अभिमान से है, तो और बादों में नश्टो मोहा होना कोई मुश्किल नहीं है, देहभान की निशानी है, वेस्ट, व्यन्थ संकल्प, व्यन्थ समे, यह चेकिंग, स्वयम ही अच्छी तरहां से कर सकते हो, साधारण समे वह भी नश्टो मोहा होने नहीं देता, तो चेह करो, हर सेकिंड, हर संकल्प, हर कर्म सफन हुआ, क्योंकि संगम युपत, विशेश, बाग का वर्दान है, सफलता आपका जनम सिद्ध अधिकार है, तो अधिकार सहच अनुभूती कराता है, और एवर रेड़ी, एवर रेड़ी का अर्थ है, मन, वचन, कर्म, संबंध, संपर्क में, समय का ओर्डर हो, अचानक, तो एवर रेड़ी और अचानक ही होना है, जैसे अपनी दादी को देखा, अचानक एवर रेड़ी, हर सोभाव में, हर कारे में, इजी रहे है, संपर्क में इजी, सोभाव में इजी, सेवा में इजी, संतुष्ट करने में इजी, संतुष्ट रहने में इजी, इसलिए बाब दादा, समय की समेपता कान, बार बार इशारा दे रहा है, स्वपुरुशाद का समेख बहुत थोड़ा है, तो एवर रेड़ी हो ना, कल भी कुछ हो जाए, एवर रेड़ी है, पहली लाइन, एवर रेड़ी है, कल भी हो जाए तो, टीचर्स तयार है, तो अच्छा, यह वर्ग वाले तयार है, जितने भी वर्ग आए हो, एवर रेड़ी, सोचना, देखना, दादियां देख रहे है, सब हाथ हिला रहे है, अच्छा है, मुबारक हो, अगर नहीं भी हैना, तो आज की राद तक हो जाना, क्योंकि समय आपका इंतजार कर रहा है, बाब दादा, मुक्ती का गेट खोलने का इंतजार कर रहा है, एडवांस पार्टी, आपका अहवाहन कर रही है, आपको भिनभिन देश में, सेवा के लिए भेजा गया है, पर्मानेंट एड्रेस आपकी कौन सी है, पता है, पर्मानेंट एड्रेस कौन सी है, मधुपन की लंडन, अमेरिका, मधुपन है, बोलो, पर्मानेंट एड्रेस मधुपन है, पक्का है, सेवा के लिए गई हो, घर मधुपन है, सेवा स्थान अलग-अलग है, टॉपिक करावनहार करा रहा है अव्यत्वानी 5th मार्च 2008 जब मैपन आता है तो एक शब्द याद आवे करावनहार कौन? बाप करावनहार करा रहा है करावनहार शब्द करने के समय सदा याद रहे तो मैपन नहीं आएगा मेरा विचार मेरी ड्यूटी ड्यूटी का भी बहुत नशा होता है मेरी ड्यूटी लेकिन देने वाला दाता कौन? यह ड्यूटी प्रभू की देन है प्रभू की देन को मैं मानना सोचो अच्छा है टॉपिक स्थान बाब दादा ने दिये है अव्यत दवानी 18th March 2008 बाब दादा ने सुना कि जहां बाब दादा ने बच्चों को सेवा करने के लिए गिफ्ट में स्थान बना के दिया है चाहे दिंडी, और सी में चाहे हैदराबाब ले टॉपिक एवर रडी अव्यत दवानी 2nd April 2008 बाब का इशारा समय प्रती समय प्रक्टिकन देख रहे हो अचानक एवर रडी क्या दिदी के लिए सोचा था कि जा सकती है अचानक का खेन देखाना तो इस वर्ष एवर रडी अव्यत दवानी 20th October 2008 बाब दादा ने कई बार इशारा दिया है कि समय अचानक और नाजुक आ रहा है इसलिए एवर रडी अव्यत दवानी 15th December 2008 तीन शब्द बाब दादा के सदा याद रखो एक अचानक दूसरा एवर रडी और तीसरा बहुत कान यह तीनों शब्द सदा बुद्धी में रखो अव्यत दवानी 22nd February 2009 तीन शब्द बाब दादा समय प्रती समय याद दिलाता है पहना अचानक दूसरा एवर रडी और तीसरा बहुत समय का खाता चमा अव्यक्तवानी 9th March 2009 आप सभी चानते भी हो कहते भी हो एवर रडी तो संपन और संपोर्ण बनने में एवर रडी हैं टोपिक बेहत का वहराग्य अव्यक्तवानी 7th April 2009 बाब दादा ने समय प्रती समय इशारा तो दे दिया है लेकिन आज विशेश बाब दादा एक तो बेहत की वराग्य तरफ इशारा दे रहा है तो सेवा करो लेकिन सेवा के साथ-साथ अपनी बेहत की वराग्य की चेकिंग भी ज़रूर रखना सीजन के बाब दादा के महवाक्य टोपिक अचानक एवर रेडी अव्यक्तवानी 25 अक्टूबर 2009 फर्स्ट पॉइंट बाब दादा ने पहले से ही कहा है कि अचानक क्या भी हो सकता है इसलिए संदेश देने का वा अपने प्रोग्रेस का अभी अभी कभी कभी नहीं नेक्स्ट बेहत का वराग्य गेस्ट हाउस में दिल नहीं लगती जाना है, जाना है, याद रहता है तो बेहत का वराग्य नेक्स्ट अभी लक्षे रखो बेहत के वराग्य नेक्स्ट अभी एवर रेडिंग ग्रूप बनाओ वह सभी देश आपस में रायकर ब्रोग्राम बनाए कि यहां सभी निर्विखन रहेंगे एवर रेडि रहेंगे सेवा के दिये एवर रेडि अभी तो समय अनुसार आप लोगों को अलर्ट होना पड़ेगा इतना इस समय की वेल्यू है क्योंकि बाब दादा ने कह दिया है कि अचानक किसी भी समय आपका फाइनल पेपर होगा बाब दादा भी बताएगा नहीं इसलिए इस समय का अटेंशन संपूर्ण और संपन बनाना है अव्यत दवानी 30 नवंबर 2009 फर्स्ट पॉइंट तो बाब दादा अभी क्या चाहते है हर बत्चा क्योंकि बाब दादा कुछ समय से लेके वार्निंग दे रहे हैं समय की हर बच्चे की बढ़ाई की रिजल्ट का समय अचानक आना है इसकी लिए सदा एवर रेडी नेक्स्ट अचानक अगर फाइनल पेपर का टाइंग आ गया तो नेक्स्ट साधारन पुरुशार्थी एवर रेडी बनने में समय लगा देगा क्योंकि अभी बाब दादा सभी जो भी स्टूडेंट्स है हर एक स्टूडेंट को अभी पहले यह 15 दिन की रिहर्सन कराके कुछ समय ऐसे ही अभ्यास कराने चाहते हैं जो सभी से हाथ उठवाएं एवर रेडी नेक्स्ट अभी बाब दादा यही चाहते हैं कि देश वाविदेश का हर बच्चा एवर रेडी सदा रहे जैसे अच्छे स्टूडेंट जो होते हैं पढ़ाई में वह सदा यही इंतजार करते हैं कि जल्दी जल्दी इंतहान हो ऐसे ही अभर बच्चा ऐसा एवर रेडी हो कि कल भी कुछ हो जाए तो एवर रेडी सब सबजेक्ट में चार ही सगजेक्ट में एवर रेडी समय आया और पास विद ओनर बना अव्यत दवानी 15 दिसंबर 2009 फर्स्ट पॉइंट अच्छा ठीक है पेपर ले हाथ उठाओ अच्छा परिवार में पास हो परिवार के संबंध में आना क्योंकि परिवार को छोड़ तो कहां जाएंगे नहीं रहना ही है निभाना ही है तो इसमें पास हो नेक्स्ट अब बताओ ओर्डर करे बच्छी अगर एवर रेडी नहीं है तो माया और प्रकृती को ओर्डर करे करे हाथ उठाओ तयार हो ऐसे नहीं हाथ उठाओ पेपर आएगा आएगा पेपर एवर रेडी नेक्स्ट सेंटर के कनेक्शन में जो है वह भी अगर एक हो जाएं तो उस जोन को शहर को भी बाब दादा इनाम देगा नेक्स्ट चलो अचानक हो भी चाएं नेक्स्ट तो इस बेहत की नाटक में भी नमबर वन आना ही है यह पक्का है ना आना ही है बनना ही है चाहे कुछ भी करना पड़े एवर रेड़ी है एवर रेड़ी कुछ भी करना पड़े तो एवर रेड़ी नेक्स्ट अभी जन्दी जन्दी करो अचानक कुछ भी हो सकता है नेक्स्ट अभी इस डिल से सभी को सदा के लिए अपने पुरुशार्थ की गती तीवर करनी है क्योंकि बहुत काल चाहिए, मानों पीछे कर भी लेंगे, लेकिन बहुत कान का भी संबंध है, इसलिए सभी अटेंशन दे, मुझे करना है, कोई करे, नहीं करे, लेकिन मुझे एवर रेडी बनना ही है. अव्यत्वानी, 31. दिसंबर, 2009 फर्स्ट पॉइंट, बाब दादा का यह महावाक्य कुछ समय से चल रहा है, की अचानक होना है, तो अचानक होना है, और अगर बहुत समय का अभ्यास नहीं होगा, तो बताओ, अचानक के समय अभ्यास की आवश्यत्ता है, ना? नेक्स्ट, तो सोचो, अगर दस मिनट का अभ्यास का नहीं हो सकता, तो अचानक में उस समय क्या करेंगे? अव्यत्वानी, 18. जन्वरी, 2010 फर्स्ट पॉइंट, अचानक कुछ भी हो सकता है, नेक्स्ट, कल कुछ भी हो जाए, लेकिन मुझे एवर रेडी रहना ही है, तो इतनी तयारी सबके अटेंशन में है, अपना कर्मों का हिसाब चुक्तू किया है, नेक्स्ट, पूरा बेहत की वेरांगे का अनभव चेक किया है, अपनी दिल में यह चेक किया है, कि एवर रेडी है, नश्टू मोगा सिम्रिती स्वरूप नेक्स्ट, अचानक अशरीरी बनने का अभ्यास अशरीरी बना कर उड़ गए, कोई ने समझा कि प्रहमा बाप चाने वाले हैं, लेकिन नश्टू मोहा बच्चू के हाथ में हाथ होते, कहां पकर्षन रही नेक्स्ट, ऐसे पूरा वर्सा लेने वाले यही लक्षे बुद्धी में रखो, कि अचानक अवर रेडी और बहुत समय, तीनों ही शब्द साथ में याद रखो इसलिए बाप दादा के सभी आशाओं के देपक, बच्चों प्रति यही वर्दान है, कि सदा यह तीनों ही शब्द याद रख कर सभी आशाओं के देपक बनने का प्रत्यक्ष सबूत दिखाओ नेक्स्ट, तो आप सभी एवर रेडी हो, कहां भी बुलावा हो, तो सेवा दे सकते हो अव्यत दवानी, 30 जन्वरी 2010 फर्स्ट पॉइंट, इसलिए अभी समय प्रमान सब अचानक होना है, बता के नहीं होना है जैसे अभी प्रकृति का अचानक बातों का खेल चल रहा है, आरंब हुआ है अभी नई-नई बाते अचानक अर्थ क्वेक हुआ, थोड़े समय में लाखों आतमाएं चली गई क्या उन्हों को पता था कि कल हम होंगे या नहीं ऐसे कई अक्सिडेंट भिन भिन स्थान पर अचानक होना आरंब हो गया है इकठे के इकठे एक समय अनेकों की टिकिट कट रही है तो ऐसे समय में आप एवर रेड़ी है यह तो नहीं कहेंगे कि पुरुशार्थ कर रहा हूं एवर रेड़ी अर्था आप कोई भी वर्दान या स्वमान का संकल्प किया और स्वरूप बना नेक्स्ट तो पूछते हैं एडवांस पार्टी वाले और बाब दाधा भी कहते हैं कि आखिर भी सभी निराकारी फरिष्टे स्वरूप में कब एवर रेड़ी होंगे आजकल प्रकृती भी बहुत पुकारती हैं बोच बहुत पढ़ता जाता है मन का भी शरीरों का भी इसलिए सभी आपका आवाहन कर रहे हैं अब थोड़ा थोड़ा अपना एवर रेड़ी का नजारा दिखाओ वहें नजारा है जाइदा में जाइदा समय या फरिष्टा रूप या निराकारी रूप प्रक्टिकल में प्रतक्ष करो अपना नेक्स्ट आगे पीछे नहीं जाना है पहले यहां एवर रेड़ी का रूप प्रतक्ष होना है जिससे प्रतक्षिता हो बाब तादा की कारे की तो अभी तीवर पुर्शार्थ करो एक दो को सहयोग दो आगे बढ़ाओ कमसोर को सहारा दो ऐसा संगठन बनाओ ओम शांती प्रतक्ष झाल झाल स्क्तर करो एक दो नहीं जाना है झाल